नमस्कार, मैं हिना श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं Pragati Media. जैसा कि आप सब जानते हैं, वायरस चल रहा था तो इसी वजह से मेट्रो रेल बंद चल रही थी, लेकिन अब फिर से एक बार दिल्ली राजधानी में मेट्रो सेवाएं सोमवार से शुरू हो गई हैं। सोमवार सुबह सात बजे से मेट्रो की येलो लाइन सेवाएं शुरू हो गई और शाम आठ बजे तक चलाई गईं। पहले दिन कहीं-कहीं पर भीड़ नहीं दिखी, अधिकांश ट्रेनें खाली ही रहीं और कुल साढ़े पंद्रह हजार यात्रियों ने पहले दिन मेट्रो में सफर किया। मास्क, सैनिटाइजर, बुखार की जांच, आरोग्य सेतु व शारीरिक दूरी, स्मार्ट कार्ड से यात्रा के साथ पहला दिन बिना किसी घटना के बीत गया। अब बुधवार को ब्लू व पिंक लाइन खोली जाएगी और शनिवार तक सभी लाइनों पर मेट्रो सुबह छह बजे से ग्यारह बजे रात तक चलने लगेगी। Delhi metro में एक दिन में खरीदे गए ग्यारह सौ पंद्रह नए स्मार्ट कार्ड। Delhi metro के निर्देशक अनुज दयाल ने बताया कि येलो लाइन पर सत्तावन ट्रेनें चलाई गई, जिन्होंने करीबन चार सौ बासठ फेरे लगाए और ग्यारह सौ पंद्रह नए स्मार्ट खरीदे गए। पहली पारी में सुबह सात बजे से ट्रेनें शुरू हुईं और ग्यारह बजे रात तक सात हजार पाँच सौ लोगों ने सफर किया। शाम को चार बजे से आठ बजे के बीच ये संख्या तकरीबन आठ हजार हो गई। मेट्रो अधिकारियों को उम्मीद है कि ये संख्या धीरे-धीरे बढ़ेगी और लोग फिर से मेट्रो की सेवाओं का उपयोग करने लगेंगे। दिल्ली पुलिस से लेकर सी दिल्ली पुलिस ने जहां स्टेशनों के बाहर पेपर बैरिकेडिंग की, तो वहीं सी I S F ने भीतर सख्ती बरती।
पहले दिन आर पी एफ तक सभी मौजूद थे।
Delhi metro सिविल डिफेंस के जवान और केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के कर्मी फेशियल मास्क और दस्ताने पहने दिखे। सभी ने पूरी सुरक्षा के साथ मेट्रो का उपयोग किया। डीएमआरसी ने हुडा सिटी सेंटर से रवाना हो रही पहली ट्रेन का वीडियो ट्विटर पर भी साझा किया और लिखा, हम आ रहे हैं, हम एक सौ उनहत्तर दिन से आपसे नहीं मिले। यात्रा जिम्मेदारी के साथ और अति आवश्यक होने पर ही मेट्रो का सफर करें। मेट्रो वापस पटरी पर आ गई है। धन्यवाद।